हेलो फ्रेंड्स, हमें इस तरीके का bag बनाने के लिए क्यूट सा bag है ये हमारा। ये काफ़ी छोटू सा और प्यारा सा bag है। इस bag को बनाने के लिए हमें फैब्रिक लेना है जो कैनवास का फैब्रिक है, प्लस हमने नीचे लाइनिंग लगाई है। ये 22 इंचेस बाय 22 इंचेस का है, 22 22 इंचेस, इसकी लंबाई भी 22 इंच है और विड्थ वाइज भी ये 22 इंच ही है। अब हमें इसको इस तरीके से फोल्ड करना है दोनों तरफ से। इसे मिड में पकड़ के फोल्ड किया और इसी तरीके से अब हमें सेंटर में से इसको पकड़ा और इस तरीके से फोर फोल्ड कर दिया हमने। और एक ये 11 बाय 11 का स्क्वायर में कन्वर्ट हो जाएगा। अब हमें इसको इस तरीके से रखना है, ओपन साइड ऊपर की तरफ रह गया और क्लोज साइड नीचे की तरफ आ गया इस तरीके से। अब हम यहाँ दो इंच का निशान लगाएंगे और यहाँ से एक दो इंच का निशान लगा के फिर इसी तरफ से चार इंच का मार्क कर लेंगे। ये हमारा चार इंच का निशान लग गया। अब ऊपर भी हम इस तरीके से आठ इंच का निशान लगाएंगे। सबसे पहले यहाँ से आठ इंच का ऊपर से निशान लगाने के बाद में हमें दो इंच का निशान डाउन करना है और इस दो इंच के मार्क किया जहाँ से हमें 2.5 इंचेस हम बढ़ा के एक निशान लगाएंगे। अब हमने जो मार्किंग करी है इन दोनों निशानों को आपस में मिला देंगे। अब हमने ये जो मार्किंग करी है वहाँ वहाँ इस तरीके से कट कर लेंगे इस फैब्रिक को। ये हमारा कट हो गया और अब हम इसे अलग करेंगे। अब इसे हमने अलग करने के बाद में एक पीस लेंगे। ये हमने पीस लिया है, इसकी लंबाई हमने ली है जितना हमारा ये फैब्रिक है लंबा है उतना, और ढाई इंच की इसकी विड्थ ली है। इसे इस तरीके से रखेंगे और सिलाई करके इस तरीके से एक सिलाई लगा लेंगे। सेम इसी तरीके से इस पीस को हम इस तरफ भी सिलाई लगा लेंगे। इसके बाद हम एक पीस लेंगे जो लंबाई में पंद्रह इंच और विड्थ वाइज छः इंच रहेगा। ऊपर से हम इसको फोल्ड कर देंगे और स्टिच लगाएंगे। अब इस फैब्रिक को हमें इस तरीके से रखना है और सिलाई लगा लेनी है एक, और इसे इस तरीके से फोल्ड करके दोनों तरफ एक स्टिच लगा लेंगे। ये हमारी पॉकेट बन जाएगी। अब हमें हैंडल लगाना है। ये हमारे दो हैंडल हैं, इनकी लंबाई हमने ली है ट्वेंटी टू इंचेस और ये विड्थ वाइज एक इंचेस है। अब हमें मिड पॉइंट पे सेंटर मार्क करेंगे। जहाँ हमने सेंटर मार्क किया दो इंच दोनों तरफ लेंगे, बिल्कुल हमने जहाँ कट है हमारा उसकी तरफ, और इसे इस तरीके से स्टिच कर लेंगे। सामने भी इसी तरीके से हैंडल को अटैच करेंगे। ये हमारे हैंडल अटैच हो गए। अब हम जिप लेंगे एक और इस पट्टी के नीचे नीचे अटैच कर लेंगे, सामने वाली तरफ भी इस तरीके से अटैच कर लेंगे। अब हमने जो जिप ली थी उसको अटैच किया और उसमें रनर ऐड करना है, जो हमने रनर को ऐड कर लेना है इस तरीके से। ये हमारा रनर ऐड हो गया। अब हम इसे पलट लेंगे और सीधा कर लेंगे। ये हमने पलट के उल्टा कर लिया है, इसको सीधी तरफ अंदर की तरफ ले आए। अब एक्स्ट्रा जितनी भी जिप है हम इसे कट कर लेंगे। दोनों तरफ से हमें एक्स्ट्रा जिप को कट कर लेना है।
और ये जो हमारा साइड है, इसे इस तरीके से रख के सिलाई लगा लेनी है और सामने वाली तरफ़ भी सिलाई लगा लेनी है। दोनों तरफ़ सिलने के बाद में इस तरफ़ से और इस तरफ़ से दोनों तरफ़ एक एक सिलाई लगा लेनी है। अब हमें चारों तरफ़ ये जो खुले एरिया है जहाँ सिलाई लगाई है हमने, इसको कवर करने के लिए स्ट्रिप्स लेंगे। ये हमारी दो इंच की विड्थ है इसकी और इसे इस तरीके से रख के सिला, सिलाई करेंगे और इसे फोल्ड करके फिर स्टिच करेंगे और इसे रेडी कर लेंगे हम। चारों कोनों को इसी तरीके से रेडी कर लेना है। चारों कोनों को रेडी करने के बाद इसे पलट के हमें bag को सीधा कर लेना है। ये हमारा छोटू सा bag बन गया है। ये काफ़ी प्यारा bag है, अंदर एक पॉकेट है और ये हमारा bag रेडी हो गया। ये विदाउट फॉर्म के और बिना किसी फ्यूजिंग वगैरह के रेडी हुआ है। fabric bag है ये ओनली।